द्वितीय मास garbh samvad. द्वितीय मास में शायद कई माताओं को पता भी नहीं होता कि वो प्रेग्नेंट है। टेस्ट करने के बाद ही pregnancy का पता चलता है, लेकिन आपको ये गर्भ संवाद पहले से ही शुरू कर देना है, क्योंकि शिशु के साथ गर्भ संवाद करने से शिशु में गजब की क्रांति आएगी और आपके शिशु के साथ बहुत ही स्ट्रॉन्ग इमोशनल बॉन्डिंग बनेगा। तो चलो शुरू करते हैं द्वितीय मास गर्भ संवाद। आप शांत जगह को पसंद कर लीजिए, मन को एकदम शांत कीजिए, डीप ब्रीथिंग कीजिए। अपने दोनों हाथ अपने गर्भ पर रख के गर्भ संवाद की शुरुआत कीजिए। हे प्रिय शिशु, आपका आगमन मेरी कुख में हुआ, ये एहसास तो मुझे कब से है। आपका आगमन मेरी कुख में हुआ, वो एहसास तो जब आपका आत्मा मेरी कुख में प्रवेश हुआ तब से मुझे है, और मुझे पता ही था कि आपका आगमन अब मेरी कुख में हो चुका है। परंतु जब मेरा पीरियड मिस हुआ तब मैंने टेस्ट किया तो वो टेस्ट पॉजिटिव आया। विज्ञान की दृष्टि से भी आपकी हाजिरी मेरे भीतर तय हुई। जब मेरा टेस्ट पॉजिटिव आया तब मैं बहुत ही खुश थी और ये शुभ समाचार सबसे पहले मैंने आपके पापा को सुनाए। ये बात सुन के आपके पापा बहुत ही खुश हुए और उसकी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहा। हम आपके द्वारा ही माता पिता बनने जा रहे हैं। ये बात जब तय हुई तो मैंने और आपके पापा ने सबसे पहले ईश्वर का आभार व्यक्त किया कि आपने हमें माता पिता बनने का सौभाग्य प्रदान किया, और उसके साथ ही हम दोनों ने आपका भी आभार व्यक्त किया क्योंकि आपने हमें बहुत बड़ी जवाबदारी दे के हमें धन्य बना दिया और माता पिता के रूप में आपने हमें पसंद किया, उसीलिए हम आपके सदाई ऋणी हैं। ये खुशखबरी आपके पापा के बाद हम दोनों ने मिलके पूरे परिवार को दी। तो दादा दादी, नाना नानी, बड़े पापा, बड़ी मम्मी, बुआ, सबकी खुशी का तो कोई ठिकाना ही नहीं रहा। पूरे घर में एक रौनक सी छा गई। हे प्रिय शिशु, आप अभी गर्भ में हो तब इतनी खुशी का माहौल है, तो सोचो कि जब आप इस दुनिया में आओगे तो कितने खुश होंगे सब लोग। ये आजू बाजू का वातावरण, हमारा घर कितना पवित्र और खुशखुशाल होगा। ये खुशी का तो वर्णन ही नहीं किया जा सकता।
अरे वो मेरे राज दुलारे, अरे वो मेरी राज दुलारी, अब हम आपके विकास की सारी बातें करेंगे। आपका सबसे पहला जो अंग है वो हृदय है। अब वो मेरे भीतर धबकने लगा है। डॉक्टर के पास जब हम गए तो हमें पता चला कि आपके हृदय का धबकार अब मेरे भीतर धबक रहा है। ये इस समय पे आपके चेहरे का विकास के साथ साथ आपके नाजुक नाजुक कान का भी विकास हो रहा है, जिससे आप हमेशा सत्य बात ही सुनोगे और अच्छी बात ही सुनोगे। आप अभी तो छोटे से पुंज जितने ही दिखाई दे रहे हो, आप अभी तो केवल 1 इंच जितने ही हो, परंतु आपका विकास बहुत ही झड़पी हो रहा है। आपके हाथ पैर की जगह थोड़ा सा उभार आने की शुरुआत हो रही है। हाथ पकी उंगलियां बनने की शुरुआत भी हो रही है। आपकी दीर्घदृष्टा आंखें बनने की शुरुआत भी हो रही है, परंतु आपकी पलकें अभी भी बंद अवस्था में है। इस समय आपके मगज का विकास धीमे धीमे हो रहा है। आपका पाचन तंत्र धीरे धीरे बन रहा है। धीरे धीरे आपके पाचन तंत्र का भी विकास हो रहा है। पहले तो आपकी हड्डियाँ एकदम नरम थी, परंतु वो धीमे धीमे मजबूत होती जा रही है। इस समय आपकी लंबाई 1.6 सेंटीमीटर जितनी है। आपका आकार राजमा के बीज जितना हो चुका है। आपका वजन लगभग 1 ग्राम जितना हो गया है। इस समय के दौरान आप मेरे गर्भ में हलन चलन भी कर रहे हो, परंतु हे प्रिय शिशु, आप कद में इतने छोटे से हो कि आपका हलन चलन का एहसास मैं अभी फील नहीं कर सकती हूँ और आपके हलन चलन के एहसास को अनुभव करने के लिए मैं कब से आतुर हूँ और उस दिन का वेट कर रही हूँ जब आपका हलन चलन मुझे महसूस हो सके। इस समय के दौरान मुझे थोड़ी सी शारीरिक समस्या भी हो रही है, परंतु मैं बहुत ही खुश हूँ क्योंकि आपका योग्य प्रमाण में विकास मेरे गर्भ में हो रहा है। आपका योग्य विकास हो और आप शारीरिक रूप से एकदम तंदुरुस्त हो, उसीलिए मैं पौष्टिक आहार ही ले रही हूँ और फल फलादि ही ले रही हूँ। घर में हर एक सभ्य मेरा बहुत ही ध्यान रख रहे हैं। मेरे साथ साथ आपके स्वास्थ्य का भी सभी ध्यान रख रहे हैं। मुझे पता है कि आप एक अलग दुनिया से पधारे हो, जहाँ से आपके सारे खराब कर्म ऋणानुबंध के साथ इस दुनिया में मेरी कोख में प्रवेश किया है आपने, जिसके कारण ही ये दुनिया आपको थोड़ी सी अलग लग रही है। शायद आपको यहाँ पे थोड़ा अच्छा भी ना लग रहा हो। ये मैं मेरी शारीरिक तकलीफ पर से अनुभव कर सकती हूँ।
परंतु हे मेरे प्राण प्रिय, मेरे पर विश्वास रखना। आपने जो स्थान जन्म लेने के लिए पसंद किया है वो एकदम ही योग्य है। आपका मूल्यनिष्ठ जीवन का मूल्य बहुत ही ऊंचा आने वाला है, जिसे आप संतुष्ट होगे। इसीलिए हे मेरे प्राण प्रिय शिशु, थोड़ा सा समय आप हमें दो। आप आपका सारा भूतकाल भूल के हमारे साथ नई दुनिया में बहुत ही खुश रहोगे और ये दुनिया आपको बहुत ही माफक आएगी। हे दिव्य आत्मा, आपका पोषण गर्भनाल के द्वारा हो रहा है। हे प्रिय शिशु, अब आप बुदबुद अवस्था में से भ्रूण बन गए हो। सूक्ष्म ऐसे मानव आकार को आपने धारण कर लिया है। इस सूक्ष्म आकार में आपके अंगों का भी सर्जन हो रहा है। आपके सारे अंग सुदृढ़ बने, उसके लिए मैं दूध, खीर, दूध से बना हुआ शीरा, उपरांत ऋतु के अनुसार फल फलादि ग्रहण कर रही हूँ। खुली हवा में टहल रही हूँ, जिससे आपको भी शुद्ध हवा मिले। आपके हृदय का प्रथम धबकार अब मेरे भीतर शुरू हो गया है। मेरे गर्भ में पल रहे हे दिव्य आत्मा, आपका बाल स्वरूप, आपका देह मेरे भीतर अब घट रहा है। हे मेरे प्रिय बाल स्वरूप, हे महान आत्मा, आप में देवी गुण आए, आप में देवी शक्तियों का अवतरण हो। आपका देह, प्राण, मन की प्रकृति भी दिव्य बने। उसीलिए मैं श्री राम, श्री कृष्ण जैसे अवतार पुरुष और जगत को देवी पंथ की ओर ले जाने वाले महापुरुषों के जीवन का प्रसंग भी पढ़ रही हूँ और संतान गोपाल स्तोत्र, संतान गोपाल मंत्र का भी पठन कर रही हूँ। आप में देवी शक्ति के गुण आए, इसीलिए मैं रुद्राष्टकम, शिव तांडव स्तोत्र का भी पठन और मनन कर रही हूँ। मुझे पता है कि आप सर्वगुण संपन्न, परोपकारी, महान ही प्रकट होगे। तो चलो हम थोड़ी देर बाद फिर से रूबरू होगे। तब तक के लिए आप मेरे भीतर आराम करें। धन्यवाद।